दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण और इंटरेस्टिंग वीडियो है। कोशिश करें वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, यहाँ पे प्रैक्टिकल भी रहेगा और इसकी थ्योरी भी समझने की कोशिश करेंगे। आज हम जो एक्सपेरिमेंट करेंगे उस एक्सपेरिमेंट की मदद से हम समझने की कोशिश करेंगे कि हमारे जो माइक्रो कंट्रोलर का सर्किट है उसमें ये जो क्रिस्टल यूज होते हैं, तो ये जो क्रिस्टल है ये माइक्रो कंट्रोलर को ऑपरेट करते हैं या माइक्रो कंट्रोलर जो है वो क्रिस्टल को ऑपरेट करती है, या फिर माइक्रो कंट्रोलर और क्रिस्टल ये दोनों एक दूसरे को ऑपरेट करते हैं। प्रैक्टिकल एक्सपेरिमेंट की मदद से यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे। एक्सपेरिमेंट करने के लिए क्रिस्टल की जगह पे मैंने यहाँ पे एक बेस लगा दिया है ताकि हम यहाँ पे ओके या ख़राब क्रिस्टल को लगा के चेक कर सकें या अलग वैल्यू का क्रिस्टल लगा के चेक कर सकें। सबसे पहले ये मेरे पास 20 मेगाहर्ट्ज़ का क्रिस्टल है जो इस सुकेम की पीसीबी में, जेन्युइन पीसीबी में यूज होता है। इस बेस पे मैं वो क्रिस्टल यहाँ पे लगा देता हूँ। 20 मेगाहर्ट्ज़ का जो क्रिस्टल इसमें यूज होता है वो मैंने लगा दिया है, बिल्कुल बेसिक है। इसको मैंने यहाँ पे बंद कर दिया है। जैसे ही पावर सप्लाई लगाऊंगा तो इस माइक्रो कंट्रोलर के अंदर सॉफ्टवेयर ये है कि सबसे पहले इनिशियलाइज होते ही ये सभी एलईडी को ऑन करेगा, बजर साउंड करेगा और उसके बाद ये एलईडी को बंद करता है, बजर को बंद करता है। सारी एलईडियाँ ऑन हुई हैं बजर साउंड के साथ में और ये आपका वापस से बजर और एलईडी बंद हो गई है। ऑन करता हूँ तो ये आपकी एलईडी ऑन हो गई है और आपकी पीसीबी ये ऑन हो गई है। अब इसकी जगह पे पहले इसी कंडीशन में चेक कर लेते हैं कि ये जो क्रिस्टल हमारा पिन नंबर 9 पे, पिन नंबर 9 पे और पिन नंबर आपका 10 पे लगता है तो वहाँ पे वोल्टेज की क्या पोजीशन है। वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, देखना इसको पूरा ज़रूर, काफ़ी कुछ आप लोगों को सीखने को इससे मिलेगा। मल्टीमीटर को हमने कर लिया डीसी पे, नेगेटिव में लगाता हूँ जहाँ बैटरी का नेगेटिव होता है सप्लाई का। पिन नंबर 9 और 10 पे चेक करते हैं, 2 2 4 2 6 2 8 और 1 9। 9 नंबर पे 2 वोल्ट है, डीसी पे किया है। 10 नंबर पे 1.9 वोल्ट है। अब मैं इसकी जगह पे ख़राब एक क्रिस्टल यहाँ पे लगा देता हूँ, सप्लाई निकालता हूँ, ये 20 मेगाहर्ट्ज़ का क्रिस्टल यहाँ लगा देता हूँ। ये मेरे पास एक ख़राब क्रिस्टल है, इसको यहाँ पे लगा देता हूँ। क्रिस्टल में क्या ख़राब होता है, नॉर्मली क्रिस्टल ख़राब होते ही नहीं है, क्या ख़राब होता है उसको भी देखेंगे। क्रिस्टल मैंने यहाँ पे लगा दिया है बेस में। अब यहाँ पे मैं सप्लाई लगाता हूँ। सप्लाई मैंने लगाई, कोई एलईडी ऑन नहीं, नहीं हुई, कोई बजर साउंड नहीं है और कोई एक्टिविटी यहाँ पे नहीं है। अब यहाँ पे वोल्टेज चेक करते हैं पिन नंबर 9 पे और पिन नंबर 10 पे।
क्रिस्टल को थोड़ा नीचे कर लेता हूँ ताकि हमारे को चेक करने में दिक्कत ना हो। पिन नंबर नौ पे और पिन नंबर दस पे, नौ पे लगाता हूँ, दो वोल्ट है और सारी एलईडियाँ यहाँ पे ऑन भी हो गई हैं, लेकिन परमानेंट ऑन हो गई हैं और बजर भी परमानेंट ऑन हो गया है। पिन नंबर दस पे लगा के चेक करता हूँ, दस पे दो पॉइंट दो, जो हमारा ओके क्रिस्टल था उसमें नौ पे वोल्टेज ज़्यादा थी और दस पे कम थी। यहाँ पे मैं चेक कर रहा हूँ तो आपका नौ पे वोल्टेज दो है और दस पे वोल्टेज दो पॉइंट दो है, यानी कि जहाँ पे कम थी वहाँ ज़्यादा है और जहाँ पे ज़्यादा थी वहाँ पे कम है। और दूसरी बात नोट करने की, दस नंबर पे अगर मैं लगाता हूँ तो बजर आपका यहाँ पे ना बजर बजता है, ना ही सर्किट ऑन होता है, ना माइक्रो कंट्रोलर ऑन होती है। सिंपली आपका दो पॉइंट दो वोल्ट इसने दिखा दिया है, ना ही यहाँ पे एलईडी ऑन हुई। लेकिन जैसे ही नौ पे मैं टच करता हूँ, नौ पे टच करते ही बजर साउंड भी आती है, बजर के साथ इसकी जो एलईडी है वो भी ऑन होती हैं, लेकिन कंटिन्यू ऑन होती हैं, वापस बंद नहीं होती हैं। मैं हटा लेता हूँ तो ये बंद हो जाती हैं, लेकिन कंट्रोलर ऑन नहीं हुई है, क्योंकि कंट्रोलर अगर ऑन होती तो आपका स्विच ऑन करने से ये आपका पीसीबी ऑन हो जाता। मैंने शॉर्ट कर दिया लेकिन पीसीबी ऑन नहीं हुई, यानी कि माइक्रो कंट्रोलर सिर्फ इसका जो इनिशियलाइज का शुरुआत का जो प्रोग्राम था वहीं पे जाके हैंग हो गई है, वहीं पे जाके रुक गई है। जैसे पिन नंबर नौ पे मैं वोल्टेज चेक करता हूँ, ये देखिए शुरुआत का जो प्रोग्राम था वहाँ पे जाके हैंग हो गई है। इसको रिमूव करता हूँ तो वापस से वो बंद हो जाती है, लेकिन कंट्रोलर यहाँ पे ऑन नहीं हुई है। अब मैं क्या करता हूँ, इस खराब क्रिस्टल को निकाल देता हूँ। ये मैंने निकाल दिया खराब क्रिस्टल जो था। अब बिना क्रिस्टल के ही मैं पिन नंबर नौ पे वोल्टेज चेक करता हूँ। बिना क्रिस्टल के भी ये तो आपकी माइक्रो कंट्रोलर को इसने इनिशियलाइज कर दिया, ऑन कर दिया, उसी पोजीशन में कर दिया जैसे आपका क्रिस्टल खराब होता है। यानी कि क्रिस्टल यहाँ पे खराब था और ख़राब क्रिस्टल निकालने के बाद भी यहाँ पे नौ नंबर पे टच करते ही आपका यहाँ पे ये इनिशियलाइज हो गई है माइक्रो कंट्रोलर, लेकिन वर्किंग में नहीं आई है। बिना वोल्टेज चेक किए अकेली पिन को मैं टच करता हूँ, मल्टीमीटर की पिन को टच करते ही ये इनिशियलाइज हो जाती है यहाँ पे। अब यहाँ पे दो चीज़ें हैं दोस्तों, क्रिस्टल को मैंने निकाल दिया है, अब भी यहाँ पे मैं वोल्टेज चेक करता हूँ पिन नंबर नौ पे, अभी भी दो वोल्ट है। पिन नंबर दस पे चेक करता हूँ, अभी भी दो पॉइंट दो वोल्ट है। यानी कि हम क्रिस्टल को जब ख़राब कंडीशन में चेक करें, क्रिस्टल ख़राब हो तब भी यहाँ पे हमारे वोल्टेज आती है, वो वोल्टेज आपकी क्रिस्टल से वहाँ पे नहीं जाती है, माइक्रो कंट्रोलर से यहाँ पे आती है। अब एक चीज़ और चेक करते हैं, माइक्रो कंट्रोलर को ही बाहर निकाल देते हैं। माइक्रो कंट्रोलर को बाहर निकालने के बाद चेक करते हैं कि जो दो वोल्ट है या दो पॉइंट दो वोल्ट है वो आपकी माइक्रो कंट्रोलर ने जनरेट की है या हमारे सर्किट में पहले से वो मौजूद है। उसके लिए मैं माइक्रो कंट्रोलर को पहले बाहर निकाल लेता हूँ, उसके बाद वोल्टेज यहाँ पे चेक करेंगे।
माइक्रो कंट्रोलर को हमने बाहर निकाल लिया है। अब यहाँ पे चेक करेंगे कि बिना माइक्रो कंट्रोलर के पिन नंबर 9 और पिन नंबर 10 पे क्या वोल्टेज रहती है। दो दो चार, दो छः, दो आठ और एक नौ। नौ नंबर पे कोई वोल्टेज नहीं है, दस नंबर पे भी कोई वोल्टेज नहीं है। एक नंबर पे देखेंगे पाँच वोल्ट है और बीस नंबर पे देखेंगे पाँच वोल्ट है, लेकिन नौ और दस पे कोई वोल्टेज नहीं है। इसका सीधा सीधा मतलब ये है कि सर्किट से यहाँ पे कोई वोल्टेज नहीं है, माइक्रो कंट्रोलर ही यहाँ पे वोल्टेज देती है वो क्रिस्टल को। बिल्कुल समझाता हूँ मैं बेसिक से। अगर आप इसकी डाटा शीट देखेंगे पिक सिक्सटीन एफ सेवेंटी टू की, तो इसकी पिन नंबर नौ जो है वो क्लॉक इन है, पिन नंबर दस क्लॉक आउट है। मतलब क्या है, पिन नंबर दस से माइक्रो कंट्रोलर की पिन नंबर दस से वोल्टेज आती है जो कि इस क्रिस्टल को ऑपरेट करेगी, इस क्रिस्टल को पल्स देगी, वोल्टेज देगी। उसके बाद ये क्रिस्टल जो है ये वाइब्रेट करेगा। उसके बाद ये जो क्रिस्टल है इसके दूसरे एंड पे जो इसकी फ्रीक्वेंसी जनरेट होगी वो आपका क्लॉक इन का काम करेगी इस माइक्रो कंट्रोलर के लिए। लेकिन ये वाइब्रेट जो करेगा ये फेड हो जाता है, धीरे धीरे इसकी जो वाइब्रेशन है वो फेड होके बंद हो जाती है। इसलिए माइक्रो कंट्रोलर इसको बार बार इसकी पिन नंबर 10 से इसको क्लॉक देती रहेगी। और उसके बाद जो है पिन नंबर 9 पे ये जो आपका फिक्स फ्रीक्वेंसी, फिक्स जो इसका क्रिस्टल का जो फ्रीक्वेंसी होता है वो पिन नंबर 9 पे देता रहेगा। उसके बाद माइक्रो कंट्रोलर उसकी पिन नंबर 9 से जो उसकी फ्रीक्वेंसी होती है उसकी मदद से आपका कैलकुलेशन करती है, जितनी भी टाइमिंग होती है, डिले होते हैं, जो भी आपका ऑपरेशन होता है वो यहाँ पे करता है। अब ये बात है कि पिन नंबर 10 पे वोल्टेज आती है तो ये सॉफ्टवेयर से नहीं होता है, माइक्रो कंट्रोलर के अंदर जो सॉफ्टवेयर नहीं होता है, हमने जो सॉफ्टवेयर उसके अंदर राइट किया उससे ये नहीं होता है। इसके अंदर इंटरनली एक सर्किट होता है, एक एम्पलीफायर की तरह सर्किट, जो कि यहाँ पे पिन नंबर 9 पे जो भी आपकी फ्रीक्वेंसी आएगी उसको वापस एम्पलीफाई करके वो पिन नंबर 10 से क्लॉक के रूप में इस क्रिस्टल को देता है। यानी कि माइक्रो कंट्रोलर पहले क्रिस्टल को ऑपरेट करती है, उसके बाद क्रिस्टल जो है फ्रीक्वेंसी जनरेट करता है वो माइक्रो कंट्रोलर को देता है, जो कि फिक्स फिक्स फ्रीक्वेंसी होती है, उससे आपका माइक्रो कंट्रोलर सारी कैलकुलेशन करता है। अब आगे बढ़ते हैं। अब हमारा सवाल ये रह गया है कि जब मैं इस माइक्रो कंट्रोलर को सर्किट में लगा के सप्लाई कनेक्ट करके पिन नंबर 9 पे टच करता हूं तो ये माइक्रो कंट्रोलर ऑपरेट क्यों होती है, पिन नंबर पे 10 पे टच करने से नहीं होती है। जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि पिन नंबर 9 जो है वो इस माइक्रो कंट्रोलर के लिए क्लॉक इन है। अगर कोई भी क्लॉक इस माइक्रो कंट्रोलर की पिन नंबर 9 पे आ जाएगी तो ये माइक्रो कंट्रोलर उसको इस क्रिस्टल की क्लॉक सम, क्रिस्टल की क्लॉक समझेगी और यहाँ पे ये ऑपरेट हो जाएगी। लेकिन तुरंत उसको फ्रिक्वेंसी समझ में आएगी कि वो फ्रिक्वेंसी वहाँ पे आउट है और क्लॉक जो है वो एक ही आई है, उसके बाद नेक्स्ट क्लॉक नहीं आई है, एक ही पल्स आई है, तो वो वापस वहाँ पे जाके हैंग हो जाएगी और उससे आगे उसका प्रोसेसिंग नहीं करेगी। मैं फिर से करके दिखाता हूँ। दस नंबर पे टच किया, कुछ भी नहीं हुआ, दोनों प्रोब मेरी ओपन है। नौ नंबर पे टच करते ही वो क्लॉक उसको मानेगी। कंट्रोलर के लिए क्लॉक आई है और उसने ऑपरेट कर दिया है, लेकिन नेक्स्ट क्लॉक नहीं आई है क्योंकि ऑन ऑफ ऑन ऑफ यहाँ पे नहीं हो रहा है, तो वो वहाँ पे जाके हैंग हो जाती है और वापस से वो, ये देखिए, लगा के रखूँगा तो वहीं पे रुक जाएगी, ऑपरेट हो जाएगी, हटा दूंगा तो वापस से वो बंद हो जाएगी। एक ही क्लॉक हमारी मिलती है इससे। ज़रूरी नहीं है कि वो मैं इसी को टच करूं, इसकी जगह पे अगर मैं कोई भी मेटल की या कोई भी चीज़ यहाँ पे टच करूँगा तो वो उसको क्लॉक समझेगी, क्योंकि कोई ना कोई वोल्टेज वहाँ पे वो उसको हमारे स्टेटिक चार्ज से या वोल्टेज जो यहाँ पे जनरेट होती है वो उसको मिलती है और उसको वो क्लॉक समझ के वहाँ पे माइक्रो कंट्रोलर ऑन होती है। माइक्रो कंट्रोलर की सभी चीज़ें यहाँ पे मौजूद हैं, उसको ग्राउंड भी है, पाँच वोल्ट भी है, सॉफ्टवेयर भी है, सब कुछ है। सिर्फ क्रिस्टल यहाँ पे नहीं है, क्रिस्टल का वेट है, वो भी पिन नंबर नौ पे कोई भी क्लॉक आने का उसका वेट रहता है। जैसे नौ नंबर पे कोई भी चीज़ मैं टच करूँगा तो वो एक बार ऑपरेट होगी, हैंग हो जाएगी। क्रिस्टल में लगा दूंगा तो वो आपका यहाँ पे प्रॉपर काम करेगी। इसकी जगह पे अगर मैं अलग वैल्यू का क्रिस्टल भी लगाऊं, ये 20 मेगाहर्ट्ज़ का था और ये मेरे पास 16 मेगाहर्ट्ज़ का है, इसको लगा के देखते हैं। 16 मेगाहर्ट्ज़ का लगा दिया है तो उससे भी ये यहाँ पे ऑपरेट हो गई है, ये देखिए। लेकिन इसकी कैलकुलेशन सारी डिस्टर्ब हो जाएंगी, इसकी जो बाकी कैलकुलेशन है, इसकी पल्स करने की जो फ्रीक्वेंसी है, इसकी पल्स की जो ड्यूटी साइकिल है, इसके जितने भी पैरामीटर हैं वो सभी के सभी इससे इफेक्ट होंगे, डिस्टर्ब हो जाएंगे। और ये आउटपुट वोल्टेज वगैरह सब, इसकी सेंसिंग वगैरह है, सारी सेंसिंग वगैरह सारी डिस्टर्ब हो जाएंगी। तो आप जो एग्जैक्ट वैल्यू का क्रिस्टल है वही लगाएं, उससे दूसरा वैल्यू का क्रिस्टल ना लगाएं। तो अगर क्रिस्टल आपका लगा हुआ है, पिन नंबर नौ पे टच करने से अगर वो माइक्रो कंट्रोलर ऑपरेट होती है तो इसका मतलब है कि क्रिस्टल या तो क्रिस्टल या क्रिस्टल का प्रिंट या तो ये कैपेसिटर, ये यहाँ पे प्रॉब्लम है, यहाँ पे इसको चेंज करेंगे तो आपका यहाँ पे सर्किट चलने लगेगा।